लेटिस अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत ने लॉंच की ई-कलेक्टरेट प्रणाली गतिमान होंगे प्रशाष्टनिक कामकाज उत्राखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंदर सिंग रावत ने बुधवार को देहरादून में इक अलेक्टरेट प्रणाली का श्रुभारम किया यह एक इअफिस प्रणाली है जिसके जरिये नागरिक घर बैठे जिलाधिकारी कार्याले की इस्टेवाओं का लाब उठा सकेंगे और उन्हें कार्याले के चक्कर भी नहीं लगाने होंगे इअफिस प्रणाली को लांच करते हुए सियम त्रिवेंदर सिंग रावत ने विश्वास जताया कि इसे प्रशासनिक कामकाज में पारदर्शिता एवं गतिमानता बढ़ेगी उन्होंने कहा कि जल्द ही अन्य विभागों में भी प्रणाली को लागू किया जाएगा सियम ने तैय समय से पहले प्रणाली को करियानवित करने के लिए जिलाप्रशासन को बढ़ाई दी वहीं देहरादून के जिलाधिकारी डाक्टर आश्रिष्ट कुमार ने बताया कि दूसरे चरण में तासील और विकास खंडों में इस प्रणाली को करियानवित करने का लक्ष है इस उसर पर आईटी सलाकार रविंद्र दत गणवाल के कमिश्णर रविनात रमन आईटी डिये के अमित सिना समय तमाम उच्चा अधिकारी भी मौजूद थे ब्यूरु रिपोर्ट ट्वी वार इंज्ट्या